हलो एवरिवन, वेलकम टू स्टडी सिंप्लिफाइड, तुड़े वी आ गोईंग टू कवर पार्ट टू अफ एंडस वैली सिविलाइजेशन, हम लोगों ने पार्ट वन कर रखा है और अब हम पार्ट टू स्टार्ट करने जा रहे हैं, पार्ट टू में बेसिकली हम देखे कि क्या-क्या आर्केलोजिकल फाइंडिंग्स हमें मिली, मेजर साइट्स पे, इसके अलावे उनका जो टाउन प्लानिंग का जो कॉमन फीचर्स हैं, वो देखेंगे, उनकी ट्रेडिंग, उनका एकनॉमिक कंडिशन कैसा था, यह सारी चीज़े हम देखेंगे, इससे पहले एक कोशन है आपके लिए, आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, कल मैंने आपको बताया था, फादर ऑफ आर्केलोजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कॉन है, चलिए कमेंट करके बताइए, ओके, सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो, जो सबसे पहला साइट है, हरपा, उसमें जो आर्केलोजिकल फाइंडिक्स मिली, अब यह आप टेबल देख रहे होंगे, इसमें तो बहुत कुछ लिख रखा है, मट यह साही चीज़े हमें नहीं पढ़ना है, जो में में इंपोर्टेंट चीज़े हैं, वो मैं आपको बताते चलूँगे, ठीक है, सो हरपा में जो में इंपोर्टेंट चीज मिला, यह तीन चीज़े आपको याद रखना है, कई बहुत एक्जाम्स में कोश्चन आ चुका है, क्ले फिगर ओफ मदर गौड़ेस कौन से साइट पे मिला था, तो दा आंसर इस हरपा साइट पे मिला था, नेक्स्ट, मोहनजदारो, यहाँ पे हमें क्या मिला, ग्रेट ग्रेनरी, ग्रेट बात, ग्रेट बात पे यह ध्यान रखियेगा, कि यह जो है, लार्जस्ट बिल्डिंग अफ सिविलाइजिशन हुआ करती थी, ठीक है, इसके अलावे, यहाँ पे और क्या मिला, तो ब्रॉ इमेज अफ निउड वोमेंड दांसर, एंड इमेज अफ बियर्ड मैं, यह चार चीज इंपोर्टेंट है, जो कईबा एक्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है, नेक्स्ट देखते है, चहनुदारो, यह है सिटी विदाउट सिटाइडल, अब सिटाइडल क्या होता है, यह आपको पता नहीं होगा, मैं आपको आगे बताती हूँ, इसके अलावे, इंकपोर्ट और लिपस्टिक, यह भी चहनुदारों में मिला, ठीक है, सिटाइडल में आपको भी बताती हूँ कि क्या होता है, ठीक है, लोथल, लोथल में डॉक्यार्ड मिला, और राइस खस् वो उसका evidence हमें कहां से मिलता है, तो वो लोथल से मिलता है, ठीक है, इसके अलावे एक और important है, painted jar, bird and fox, एक jar था जिसमें bird and fox का paint किया हूँ था, तो यह भी important है, काली बंगा, काली बंगा में मिला, plod field surface, ठीक है, यह याद रखना है आपको, wheels of toy cart, हाँ, और पता है, evidence में कई जगे खिलोने भी मिलें, तो ऐसा भी लोग बोलते हैं कि शायद इस civilization में बच्चे जादा हुआ करते था, ओके, next is, बाना वाली, बाना वाली में, lack of chess board और grid on pattern town planning, ऐसा था, मैं बताऊंगे, grid town planning क्या होता है, यहाँ पे आपको याद रखना है, toy, plaw मिला, ठीक है, clay figure of mother goddess यहाँ पे भी मिला, बट हरपा में जो मिला वो ज्यादा imported है क्योंकि वहाँ पे ज्यादा ही मिला है, यहाँ पे थोड़ा कम होगा, ढोला वीरा, unique water harnessing system and its strong water drainage system, यह याद रखना है, water harnessing system कहां मिला है, तो ढोला वीरा में मिला है, इसका evidence, and इसमें एक चीज़ और है, only side to be divided into three parts, क्योंकि यह जितने भी sides है, इनमें जो towns हुआ कती थी, दो पार्ट में divided होती थी, ठीक है, और ढोला वीरा एक मात exception है, जो three parts में divided था, next is surkotda, bones of horse, यह तो बहुत बाइग्जाइम में पूछा जा चुका है, SSC में, railway में, and even PCS में, कि bones of horse का evidence कहां से मिलता है, तो वो मिलता है surkotda, ठीक है, next is dhamabad, तो यहाँ पे मिला है, bronze image, chariot with chariot, तो यह पढ़ लेना है, अब देखें, इतना ज्यादा complicated table था, बट इसमें जो important चीज़े हैं, जो exams में पूछा जा चुका है, वो मैंने आपको बता दिया, तो आप यह चीज़ पे emphasize करके, अच्छे से note कर लीजे और पढ़ लीजेगा, next हम आते हैं, बोहनज़दारो, the largest site of inner civilization, राखीगीरी, the largest Indian site of inner civilization, ठीक है, तो यह याद कर लीजेगा, अब देखें, common features of major sites, चार feature हुआ करती थी, इसको याद करना अच्छ से, systematic town planning, जो की grid system हुआ करता था, use of burnt bricks, ठीक है, पक्का bricks यूज़ किया करते थे वो, third है, underground drainage system, and fourth one is fortified citadel, देखें, यहाँ पर citadel आया, अब मैं बताती हूँ, अब इनका town planning ऐसा होता था ना, कि north से south, ठीक है, main road हुआ करता था, and, हर main road में, alleys होती थी, जैसे गली होती है ना, वैसे alleys होती थी, ठीक है, दोनों साइट से, अब alleys में सब alleys होती थी, माली जए, गली के अंदर गली, ठीक है, ऐसे, अब जो भी घर होते थे ना, उनके दरवाजे, systematic way में, यहाँ खुला करते थे, गली में, ठीक है, तो यह इनका grid system हुआ करता था, और घर बनाने के लिए, वोलो, जो bricks use करते थे, वो पक्का bricks होता था, और वो, alloval soil का बना हुआ होता था, drainage system उनका बहुत अच्छा हुआ करता था, बहुत advanced थे, वोलो, and fortified sit title, अब देखो sit title क्या होता है, जैसे कि एक town है, तो town, two parts में divided हुआ करता था, एक sit title, जो की थोरे, upper part में हुआ करता था, और जो lower part में हुआ करता था, ठीक है, उसका कोई specific name नहीं है, बढ़ एक upper part होता था, जो एक podium पे बना हुआ होता था, और एक lower part पे बना होता था, तो जो upper part पे बना होता था, वो basically administrative center of town हुआ करता था, और जो lower part पे होता था, वहाँ पे लोग राते थे, और ये जो wall होता था, town को जो surround करते वे wall होता था, उसको बोलते थे sit title, town was surrounded by large walls, मानों की उसको किसी के protection से, protection के लिए बनाया गया हो, तो यहाँ पे देखो, चहनुदारों जो एक exception है, उसमें sit title नहीं था, ठीक है, बाकी सारे sites पे हमें sit title मिला है, तो यह common features याद कर लिजग अच्छे से, यह भी कई by exam में पूछा जा चुका है है, है ना, नेक्स्ट हम आते है, सुरकोटदा, the only in the site where remains of horse have been actually found, तो यह तो हम table में किये ही थे, सुरकोटदा, यह भी कई by exam में पूछा है, कि evidence of bones of horse का मिला, तो सुरकोटदा में मिला है, ठीक है, नेक्स्ट हम आते हैं, अब main crops, अब वो लोग खाते पीरते किया था, क्या crops उगाते थे, तो wheat and barley, यह main crops होता था उनका, ठीक है, other crops भी था, dars, mustard, cotton, वगेरा, यह देखो, Indus people were the first to produce cotton in the world, यह देखो, यह कई by exam में पूछा जाता है, ना, cotton उगाने वाले, सबसे पहले लोग Indus valley civilization की हुआ करते थे, हर अपन्स होते थे, ठीक है, नेक्स आता है, animal, animal उस समय कौन-कौन से होते थे, बहुत होते थे, ship, goat, hump, humblis, bull, buffalo, boar, dog, cat, pig, बहुत सारे थे, ठीक है, tortoise, elephant, camel, rhino, tiger, बट जो नहीं होते थे, वो अपने खुद्धान में रखना है, lion was not known to Indus people, ठीक है, इसके अलावे cow, cow was also not known, तो ये दो याद रखिएगा, exam में ऐसे पूछे जाता है, exception वाले चीज़ जादा पूछे जाता है, ठीक है, अब इसी तरह से, देखिए, अब ये लोग हरपन्स trading भी करते थे, तो किसके साथ trading करते थे, there was extensive inland and foreign trade with Mesopotamia and Bahrain, अच्छा, तो देखिए, जब अपना Indus Valley civilization का time था, उस time पर कौन-कौन से civilization हुआ करती थी, उस time Egyptian लोग भी हुआ करते थे, ठीक है, Mesopotamia civilization भी हुआ करता था, और Chinese civilization भी हुआ करता था, बट ये लोग basically जो trade करते थे, वो Mesopotamia and Bahrain के साथ trade करते थे, अब trade में ये लोग कुछ product import करते थे, तो कुछ export करते थे, अब export करने के लिए तो इनके पास agriculture product हुआ करता था, cotton हुआते थे, तो cotton goods होता था, बट इंपोर्ट ये लोग बहुत तरह का चीज़ करते थे, एक चीज़ मैं आपको और बता दू कि ये लोग जो metal यूज़ करते थे थे ना, वो copper हुआ करता था, इस लिए इस time zone को bronze, bronze civilization भी बोला जाता है, वो किस चीज़ का बनावा होता है, copper plus tin, है ना, तो इस time copper abundance में मिलता था, tin भी हुआ करता था, तो ये लोग bronze, bronze का use करते थे, bronze का कई जगे, image मिला है, seal मिला है, है ना, jewelry, even jewelry भी वो लोग यूज़ करते थे, तो ये साई चीज़ याद रखनी है, आईए देखते हैं, ये लोग import करते थे, gold कहां से, कोलार करनाटका, अब आपको पता हुआ, करनाटका में कोलार माइन्स है, जो बहुत famous है gold के लिए, वो तो आज भी है, तो ये easily आपको याद रहेगा, अफनागस्तान, silver कहां से, अफनागस्तान और पर्सिया, copper, खेत्री इन राजस्तान, राजस्तान में खेत्री है, एक जगे जो copper के लिए बहुत ज़्यादा famous है, तो वहां से ये copper import करते थे, tin अफनागस्तान बिहार, देखो, tin तो अपने बिहार में होता था, तो basically gold, silver, copper, ये लोग import करते थे, और देखते हैं, एक्सपोर्ट क्या करते थे, ब cotton, terracotta, pottery, ivory products, copper etc, ठीक है, अब देखिये, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, हाँ, a very interesting feature of this civilization was that iron was not known to the people, iron का खोज उसमें नहीं हुआ था, ठीक है, Harappans were earliest people to produce cotton, so they were also known as syndons, syndons एक Greek word है, तो Harappans को syndons भी कहा जाता था, there is no evidence of coin, कोई coin नहीं हुआ करता था, बार्टर सिस्टम उसमें prevail करता था, ठीक है, बार्टर सिस्टम से वो लो लेन देन करते था, next important point है, Lothal was an ancient port of inner civilization, यह कई बाई exam में पूछा गया है, SSC वगरा मैं, यह आप याद कर लीजेगा, ठीक है, नेक्स्ट आता है, हाँ, वो लोग किस religion को follow करते था, तो वो लोग idol worship नहीं करते था, बट वो लोग mother goddess, पश्यूपती महादेव, इन दोनों की पूजा करते था, इसके अलावे, ठीक है, रिमेंस और रेलिक्स आलसो रिवील्स डैट, जोलर्ट्री डैट इस अनिमल वर्शिप और वर्शिप वर्शिप वे इन वर्ग इन दोस देज, बहुत जादा पॉपुलर था, हाँ, आनिमल वर्शिप और ट्री वर्शिप, तो इससे यही समझ में आता है, कि वो mother goddess का, जो clay का figure मिला था, हरपपा में, हाना, पशुपती का seal मिला, तो इससे यह समझ में आता है, कि यह लोग इनकी पूजा किया करते थे, ठीक है, एंड इसके अलावे आपको एक चीज़ याद रखनी है, कि जो पशुपती महादेव है, उनका जो seal मिला, उसमें वो surrounded by four animals, कौन-कौ and two deer appears at his feet, तो यह पांच animal का नाम याद रखना है, क्योंकि question आएगा, जिसमें एक animal देगा, option में, और पूछेगा, कि कौन सा animal नहीं था, तो odd one out, आपको लोग कर लीजेगा है, तीक है, इस तरह से हमने इनका religion भी देख लिया, और finally, अब यह chapter का end है, तो इसमें देखते है अब देखो, जो भी inscription मिला है ना, उसको decifer तो नहीं किया जा सका है अभी तक, बट जो pictures है, उनको देखके idea लगाया जा चुका है, इस वज़े से, इस वज़े से, यह जो बहुत ज़्यादा complex हो जाता है, complex हो जाता है, उनका पुरा history, उनका origin का पता करना, तीक है, चलो, यह देखते हैं, आगे क्या है, the origin of swastik, symbol can be traced to indus civilization, अच्छे यह जो स्वास्तिक होता है, यह भी, sorry, यह जो स्वास्तिक होता है, यह भी indus valley civilization से ही origin हुआ है, अब देखो, सब कुछ इतना well developed था, वो लो इतने advanced थे, फिर अचानक से उनका नामो निश्यान कैसे खतम हो किया, तो यह जो है, बहुत सारे scholars है, ऐसा बोलना है उनका, कि indra, जैसे एक का देखो, indra is accused of causing decline of indus civilization, तो बहुत सारे लोग हैं, उनका ऐसा मानना है, कि यहां पर बहुत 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 फ्लरड आया, और जो sites था वो डिस्ट्रॉय हो गया, महांजोधारों के बारे में कहा जाता है, कि वहां पर seven times flood आया, और सब कुछ डिस्ट्रॉय हो गया, कुछ नी बच्चा महां पर, तो इसी तरीके से वो जो civilization था, उसका end हो गया, and finally हम भी chapter के end पर आ गया है, and यह देखो, contemporary civilization, कौन-कौन सा था, Mesopotamia, Egypt and China, यह भी question में आ चुका है, तो यह भी आप अच्छ That's all in today's video, we have completed this chapter, Milte Ekal Ek New Topic के साथ, I hope you enjoyed watching the video, if you want to recommend anything, please do it in comment box, thank you so much.